सभी को मेरा नमस्कार। मेरे channel electrical work learn easy में सभी का स्वागत है। Bed switch connection kaise karen? अगर मान लीजिए कि आपके घर में पहले से पूरा वायरिंग हो चुका है, बल्ब स्विच के साथ connect हो चुका है, जो पहले से वायरिंग हो चुका है उस बल्ब को आप Bed switch के साथ kaise connect कर सकते हैं। ओके, तो आज हम इस टाइप का वायरिंग करना सीखेंगे। ओके, यानी Bed switch wiring करना सीखेंगे। अगर पहले से लगे हुए बल्ब को आपको Bed switch के साथ जोड़ना है तो आपको क्या करना है, जो बल्ब से दो वायर निकला हुआ है, एक न्यूट्रल का वायर और एक स्विच का वायर जो निकला हुआ है, उनमें से कोई भी वायर को आप बीच में काट सकते हो। ओके, कोई भी वायर को आप बीच में कटर से काट दीजिए। तो मैं ब्लैक वायर यानी न्यूट्रल वायर को बीच में से काट दूंगा, मतलब न्यूट्रल का लाइन ब्रेक कर दूंगा। Bed switch से लेके वो जहाँ पे आपने लाइन काटा है वहाँ तक का नाप लीजिए दो वायर का। ओके, और इस तरह से आपको वायर का कनेक्शन करना है। ध्यान से देखिएगा, आपको एक ही बार में पूरा समझ में आ जाएगा। Bed switch का वायरिंग कंप्लीट हो चुका है, बहुत ही आसान है, एक ही बार में आप सीख जाओगे। अगर घर में किसी बल्ब का कनेक्शन पहले से ही हो चुका है तो उस बल्ब को हम Bed switch के ज़रिए इस तरह से वायरिंग कर सकते हैं, इस तरह से हम चला सकते हैं। ओके, तो ध्यान इतना रखना है आपको, जो स्विच एंड सॉकेट बोर्ड में उस बल्ब का जो स्विच था उसको हमेशा ऑन रखना है। ओके, ताकि लाइन पास होता रहे। जो Bed switch आपने बनाया है वहाँ से उस बल्ब को ऑन ऑफ कर सके। ओके, होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि Bed switch का वायरिंग यानी कनेक्शन किस तरह से करना है। अगर आपको Video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करना टोटली फ्री है। और जितने भी लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरे Video को देखा है, मेरे Video को पसंद किया है, सभी को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप सबका दिन बहुत ही शुभ रहे, बहुत ही अच्छा रहे।